ऐसा कि आप लोग देख रहे हैं दो-तीन दिन से एक वीडियो वाइरू हो रहा है जिसमें सिक्क कम्मिनेटी कह रही है की हमारी दो बच्चियां दन्मीट और मन्मीट मिस्सिंग है जिसमें मन्मीट को ये वो बोल रहे हैं कि उन्होंने मन्मीट को रिकवर कर लिया है और दन् 2012 में converted हुई हूँ 2014 में मेरे निका हुए है मेरे batchmate मुझफर के साथ जो मेरी और उसकी रजावंदी से हुए है उसके बाद 6 जून 2021 में अपने गर से निकली मैंने अपने गर में कॉल भी किया कि मैं अपने मर्जी से निकली हूँ मुझे डूढना नहीं और विदिन दो गंटे मैं पुलीस ने मुझे लोकेट कर दिया और सदर पुलीस स्टेशन बागात ले आए जिसमें आल्रेडी पूरी सिक कम्मिटी और मेरी फैमिली वहां पर थी उसके बाद सेचो ने मेरा स्टेटमेंट लिया जो मेरा स्टेटमेंट सिर्फ औरल ले रहा था मैंने उसको ये बो मैं इतना सब कुछ सुन के भी लड़के को लॉक अप में डाला गिया था उसके उपर एक्ट सो चार्जस लगा दिये गए थे मैं इनको बार बार बोरी थी कि मेरा 2012 में कनवर्टेड हूं मैं मैं 29 यर ओल्ड गर्ल हूं मैं एक छोटी बच्ची आपने पकड़ के नहीं किये स्टिल उन्होंने मेरी फैमिली को मुझे हैंड ओवर कर दिया और उसके वादी नेक्स टे सेवन्थ को मेरी फैमिली मुझे यहां से जम्मू ले गई और जम्मू जाते ही क्या हुआ जम्मू जाते ही वो लोग मुझे पंजाब ले गए पंजाब में मेरे को अलग-अल किडनाइप नहीं किया है मैं अपनी मर्जी से आई हुई हूँ हमारे पस हाई कोड के डॉकुमेंट्स है आप वो देख सकते हो लड़के के उपर जो भी एक्ट्स लगे हैं वो बेसलेस हैं फॉल्स हैं क्योंकि यह सब मेरी रजामंदी से हुआ है हमारे जो डॉकुमेंट्स ह वो हाई कोड के डॉकुमेंट्स है इतना सुनने के बाद भी उन्होंने मुझे कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता है हम आपको उनके पस वापिस नहीं बेच सकते हैं मैं उनको बार बर कहती थी आपने कोई 16 साल की बच्ची पकड़ के नहीं लाई है मैं एक मैच्चुर गर्ल हू इतना सुनने के बाद भी वो मुझे यही थ्रेटनिंग दे रहे थे कि अगर आपने ऐसा स्टेटमेंट वहाँ पर दे दिया जो स्टेटमेंट लड़के के फेवर में होगा तो हमारे शूटर्स वहाँ पर बाहर आपका वेट कर रहे होगी आपको निकलते ही शूट कर दिय जाएगा या तो वैसा नहीं अगर हम करेंगे acid attack तो आप पर हो जाएगा या हम उनकी family पर acid attack कर देंगे वो मुझे threatening सीधी दे रहे थे मेरे face पे उसके बावजूद भी मैंने उनको कोई वीडियो ने दिया वो मुझे कह रहे थे आप हमें अपना वीडियो दीजिए वो वी मेरी दूँगी क्योंकि सब मेरी रजामंदी से हुए है मैं किसी बेगुणा को नहीं फसा सकती क्योंकि ये सब कुछ मेरी रजामंदी से हुआ है मैंने जब मैं जब मैं घर से निकली मैं गर भluence decrease हो वी और उसके बाद मेरी मेरी बात नहीं सुनी r the तो हम जम्मू आगे क्योंकि उन्होंने उनका जो प्लान था जो उनका नेक्स्ट प्रोपागंडा वहां पर ये था कि लड़की को गोल्डन टेंपल से बाहर निकालो लड़की जैसे ही बाहर निकलती है हम इस पे कोई अटैक कर देंगे मेभी वो कुछ भी हो सकता था वो एक पोस्ट मॉटम रिपोर्ट देंगे जिस पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में हम ये मेंशिन करेंगे कि एक सडन डेथ हुआ है इस लड़की का हर्ट कोलैप्स हो गया है यह इसको ब्रेन हमेच हो गया है हम जो भी करेंगे हम बिल्कुल साफ सुत्रा करेंगे हम इसको ये बता द में निकल जाएंगे, हम यहां से निकल देंगे, ठीक है, जैसा आप बोलोगे, जम्मू में आपको यह स्टेटमेंट देदूगी, बट मैं पंजाब में यह स्टेटमेंट कभी भी नहीं दोगी, और उसके बाद हम लोग जम्मू आगे, जम्मू आते ही, जैसे हम एक दिन पुलीस से हैं, हम गेट के बाहर हैं, आप आइए, तो मेरी फैमली में दो बंदे बाहर गए, वो उनसे मिले, वहाँ पर जम्मु जानीपूर की पुलीस भी थी, यह नहीं था कि वहाँ पर खाली कशमीर पुलीस थी, वहाँ हमारे गर के साथ ही पुलीस स्टेशन है, उनकी प पुलीस स्टेशन के बाद उन्होंने मुझे जानीपुर, S.H.O. ने मुझे हैंड ओवर किया कश्मीर पुलीस के हवाले और उन्होंने को बोला, जब सब उन्होंने हाई कोड के ओर्डर्स देखे, हाई कोड के डिरेक्शन देखे तो उन्होंने बोला, आप लड़गी ले जा सकते हैं और उसके बाद ही हम आगे, हम यहाँ पर पहुंचे, मुझे वुमिन्स पुलीस स्टेशन में रखा गया वहाँ पर मेरे को ना कोई मिलने आया, ना मैं किसी से मिलना ही चाहती थी और नेक्स टेए ही मेरे को सदर पुलीस स्टेशन से पुलीस की गाड़ी आई, जो मुझे कोड ले गई और आप सब educated है, मैं खुद भी educated हूँ, आपको पता है, कोट में कोई किसी को gunpoint पे कभी उसकी statement नहीं ले सकता है अगर ऐसी चीज़ें होने लगी, फिर कोट पे भी तो कभी हम यकीन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह सब तो आपको पता ही है, कोट पे कोई किसी को gunpoint पे नहीं रख सकता है और मेरे को जैसे जम्मू में लाए गया, मैं तो किसी से भी नहीं मिली, मेरे को तो women's police station में रखा गया, उसके बाद ही सुबह स्कैर आई, किसी को नहीं पता था कि मेरी hearing है, क्योंकि मेरी hearing already तीन बार delay हो गई थी, क्योंकि तीन बार six से लेके 25 तक हम out of station थे, हम जम्मू, हम पंजाब में थे, मेरी hearing, मेरी जो hearing है, वो miss होती गई, हाई code के direction से मुझे यहाँ पर बुलाया गया, मुझे code तक पहुंचाया गया, code में judge sahiba के सामने, मैंने अपनी statement दी, जिसमें मैंने उनको ये बताया है, कि ये सब मेरी रजामंदी से हुआ है, मैं 2012 में converted हूँ, 2014 में मे रेनिका हुए है, मेरी batchment के साथ, उसके ओपर जितने भी acts allegations है, वो baseless है, वो false है, और उन्होंने मेरी statement सारी written record कर दी, तो आप सब भी ये जानते हैं, कि अगर judge के सामने भी कोई किसी को gun point पे रख सकते है, तो हम तो किसी पर यकीन नहीं कर सकते हैं, आप सब तो जानते ही है सब के family members, किसी का कोई court में होगा, सब इसमें जानते हैं कि judge के सामने ये चीजे नहीं हो सकती है, अगर ये चीज होनी होती है, तो पहले ही हो गई होती, फिर तो ये मुझे आराम से यहां पर लास सकते थे, अगर मेरी statement ऐसी होनी होती, और judge के सामने ऐसा कुछ भी नहीं होत है, एक political issue मत बनाइए, एक minority किसा मत बनाइए, क्योंकि जो चीज अपनी रजामंदी से होती है, इसको minority में मत लाइए, क्योंकि मैं अपनी मर्जी से converted हूई हूई हूए, और please मैं सब से ये बोल रही हूँ, कि ये दो दून और तीन दिन का मसला नहीं है, 2012 का मसला है, मेरे documents पूरी Sikh community के पास हैं इस time पर, मुझे समझ नहीं आ रहा है, वो ये क्यों बोल रहे है, gunpoint पे रखा गया है, हम कोई छोटे बच्ची नहीं है, मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ, मैं 28 years old girl हूँ, मेरे को कौन gunpoint पे रख सकता है, ऐसा है कि ऐसा भी होने लगा gunpoint पे statement होने मेरे को, in fact अगर दबाव मुझे दिया गया, वो मेरे को बाहर दिया गया, कि अगर आप कश्मीर में आपने लड़के के favor में कोई भी statement दी, हम आपको जिन्दा नहीं रखेंगे, आप पे attack होने वाला है, उसकी family में होने वाला है, उसके उपर हो जाएगा, लड़के को हम कोई threatening नहीं था, मैंने तो freely अपनी सारी statement यहाँ पर दी है, और please मैं आप सबसे ये बात बोलती हूँ, इसको please religion को बीच में मत लाइए, minority को कम से कम बीच में मत लाइए, क्योंकि ये minority का किस्ता नहीं, आप लोग प्रपगंडा बना रहे हो, minority में ऐसा हो रहा है, वैसा हो र girl है, उसको तो supreme court के orders है, वो अपने rights को चुन सकती है, right to religion, right to marriage, ये तो आप सब नोएंगे इस बारे में, so please religion के नाम पर ये धंगे फसाद मत करवाईए, ये demand मत कीजिए, वो missing है, मैं कोई missing नहीं हो, मैं जहां पर हूँ, मैं अपनी मर्जी से हूँ, और मैं बहुत खुश ह का नाम और minority का नाम मत बताए, मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ, जिसको बोल के ये करके ये चीज कराए जाई, फिर तो मैं अपनी family के साथ पूरा 25 डेज थी, जिसमें उन लोगों ने, मेरी three hearings मिस हुई है, यहां पर, और fourth hearing में, जब हाई court के directions से, तब मैं यहां पर पहुची हुई है, so please आप इसको minority का किस्सा मत बनाएए, इसको इतना बड़ा political issue मत बनाएए, जो चीज अपनी रजामन्दी से हुई है, उस चीज को please आप लोग political issue और religion issue मत बनाएए, okay thank you